ईनाम। एक भिखारी को बाजार में चमड़े का एक बटुआ पड़ा मिला। उसने बटुए को खोलकर देखा। बटुए में सोने की सौ अशर्फियाँ थी। तभी भिखारी ने एक सौदागर को चिल्लाते हुए सुना, मेरा चमड़े का बटुआ खो गया है। जो कोई उसे खोजकर मुझे सौंप देगा, मैं उसे इनाम दूंगा। भिखारी बहुत ईमानदार आदमी था। उसने बटुआ सौदागर को सौंप कर कहा, ये रहा आपका बटुआ। क्या आप इनाम देंगे? इनाम। सौदागर ने अपने सिक्के गिनते हुए हिकारत से कहा, इस बटुए में तो दो सौ अशर्फियाँ थी। तुमने आधी रकम चुरा ली और अब इनाम मांगते हो। दफा हो जाओ वरना मैं सिपाहियों को बुला लूंगा। इतनी ईमानदारी दिखाने के बाद भी व्यर्थ का दोषारोपण भिखारी से सहन नहीं हुआ। वह बोला, मैंने कुछ नहीं चुराया है। मैं अदालत जाने के लिए तैयार हूँ। अदालत में काजी ने इत्मीनान से दोनों की बात सुनी और कहा, मुझे तुम दोनों पर यकीन है। मैं इंसाफ करूंगा। सौदागर, तुम कहते हो कि तुम्हारे बटुए में दो सौ अशर्फियाँ थी, लेकिन भिखारी को मिले बटुए में सिर्फ सौ अशर्फियाँ ही है। इसका मतलब यह है कि यह बटुआ तुम्हारा नहीं है। चूंकि भिखारी को मिले बटुए का कोई दावेदार नहीं है, इसलिए मैं आधी रकम शहर के खजाने में जमा करने और बाकी भिखारी को इनाम में देने का हुक्म देता हूँ। बेईमान सौदागर हाथ मलता रह गया। अब वह चाहकर भी अपने बटुए को अपना नहीं कह सकता था, क्योंकि ऐसा करने पर उसे कड़ी सजा हो जाती। इंसाफ पसंद काजी की वजह से भिखारी को अपनी ईमानदारी का अच्छा इनाम मिल गया।